दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले कोरोना के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए राज्य सरकार ने 5 मई से विहार में लॉक्डाउन लगाया था अभी की स्थिती को देखते हुए और अधिकारियों के साथ बातचीत पर लॉक्डाउन को खत्म करने का फैसला लिया गया है विहार में केबल अब नाइट कर्फियो जारी रहेगा विहार में लॉक्डाउन का चौथा चरन मंगलवार को समाप्त होने के बाद अब विहार में लॉक्डाउन को खत्म कर दिया गया है मंगलवार को क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप की वैठक के बाद मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने कहा कि लॉक्डाउन लगाने की बज़ा से कोरोना संक्रमन में कमी आई है अता लॉक्डाउन खत्म करते हुए साम 7 बजे से सुबह 5 बजे तक रात्री करफियो जारी रहेगा नितिश कुमार ने कहा है कि अब 50% उपस्थिती के साथ सरकारी और नीजी कारजाले 4 बजे अपराहन तक खुलेंगे दुकान खुलने की अब धी 5 बजे अपराहन तक बढ़ाई गई है उन्होंने कहा कि ओनलाइन सिक्छन कार्ज किये जा सकेंगे नीजी बाहन चलने की अनुमती रहेगी यह ववस्था अगले एक सब्ता तक रहेगी अभी भी भीड़भार से वचने की आवस्था है विहार के मुख्यमंत्री नितीज कुमार ने खुद इन सब बातों की जानकारी ट्वीट करके दी है आपको वताते चले कि विहार में कुरोना के वरते संक्रमन को देखते हुए राज्यसरकार ने 5 मई से लॉकडाउन लगाया था और अभी की स्थिती को देखते हुए और अधिकारियों के साथ बातचीत पर लॉकडाउन को खत्म करने का फैसला लिया गया है दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले हैं